नमस्कार, झारखंड की खबरों में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। बढ़ते हैं खबरों की ओर। देवघर एयरपोर्ट से उड़ान के लिए दो एयरलाइंस कंपनियों ने दी सहमति, अब फ्लाइट की फ्रीक्वेंसी और स्लॉट होगी तय। देवघर एयरपोर्ट से दो एयरलाइंस कंपनियों द्वारा हवाई सेवा शुरू करने के लिए सहमति जताए जाने के बाद अब यहां से फ्लाइट की फ्रीक्वेंसी और स्लॉट तय की जा रही है। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के उपकरण फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा देवघर एयरपोर्ट से एयरलाइंस कंपनियों की उड़ानों की फ्रीक्वेंसी तय करने के लिए सभी मानकों का अध्ययन शुरू कर दिया है। देवघर एयरपोर्ट से एक एयरलाइंस कंपनी की कितनी फ्लाइट का स्लॉट होगा, इसका आकलन फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा तकनीकी बिंदुओं पर की जा रही है। इसके लिए एयरलाइंस कंपनियों से उड़ान सेवा से संबंधित सारी रिपोर्ट प्राप्त की जा रही है। एयरलाइंस कंपनियों ने भी Deoghar airport authority of India के देवघर यूनिट से रनवे और फ्रीक्वेंसी रेंज की सारी रिपोर्ट प्राप्त कर ली है। फ्रीक्वेंसी से यह स्पष्ट हो जाएगा कि देवघर, रांची, दुर्गापुर, पटना और कोलकाता हवाई मार्ग में एयर ट्रैफिक की क्या स्टेटस है। अब जो है एयर ट्रैफिक का स्टेटस के अनुसार एयरलाइंस कंपनियों का फ्रीक्वेंसी और स्लॉट फिक्स किया जाएगा। फ्लाइट की फ्रीक्वेंसी और स्लॉट तय होने के बाद देवघर हवाई अड्डे से एक दिन में कितने उड़ानों का स्लॉट होगा, यह सिविल फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा एयरलाइंस कंपनियों को बता दी जाएगी। देवघर एयरपोर्ट से उड़ानों की सारी तकनीकी बिंदुओं पर अब अंतिम रूप से फाइनल टच देने की तैयारी की जा रही है, ताकि मंत्रालय से हरी झंडी मिलते ही देवघर हवाई अड्डे से हवाई सेवा चालू करने के लिए सारी तकनीकी रास्ते साफ हो जाए। झारखंड में स्कूल खोलने को लेकर शिक्षा मंत्री ने कही बात, बोले कोरोना के कारण बच्चों की पढ़ाई हुई बाधित। कोरोना संक्रमण के कारण झारखंड में स्कूल कॉलेज बंद रहने पर उसे खोलने को लेकर राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने एक बड़ी बात कही। बोकारो पहुंचे शिक्षा मंत्री ने स्कूल खोलने को लेकर 31 जनवरी को फैसला लेने की बात दोहराई। इससे पहले बोकारो के चंद्रपुरा में आयोजित एक कार्यक्रम में भी शिक्षा मंत्री ने 31 जनवरी के बाद राज्य में स्कूल खोले जाने की बात कही थी। साथ ही कहा था कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग राज्य में बंद पड़े स्कूलों को खोलने संबंधी प्रस्ताव आपदा प्रबंधन प्राधिकार को जल्द देगी, क्योंकि अंतिम फैसला सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता वाली आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में ही लिया जाएगा। बोकारो परिसदन में पत्रकारों से बातचीत करते हुए शिक्षा मंत्री श्री महतो ने कहा कि आज भी सरकारी स्कूल के 40 लाख बच्चों में से 13 लाख बच्चे तक ही ऑनलाइन शिक्षा पहुंच पाई है। कोरोना के कारण बच्चों की पढ़ाई बाधित हुई है, उसे हम ठीक करने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि आज भी सरकारी विद्यालय के बच्चे ऑनलाइन की पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। उन्होंने कहा कि नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा देने के लिए मुख्यमंत्री से छात्रों को टैब देने की मांग की गई है ताकि उनकी पढ़ाई ठीक हो सके।
झारखंड के मॉडल स्कूलों में नियुक्त होंगे 1335 शिक्षक, विभाग ने शुरू की तैयारी। झारखंड के मॉडल स्कूलों में संविदा पर 1335 शिक्षक नियुक्त होंगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। सभी नवासी मॉडल स्कूलों में सभी विषयों के शिक्षकों की नियुक्ति होगी। वित्त विभाग ने इस पर अपनी सहमति भी दे दी है। इन स्कूलों में अंग्रेजी में पढ़ाई होती है, ऐसे में अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाने वाले शिक्षक ही इसमें नियुक्त होंगे। केंद्रीय विद्यालय के तर्ज पर यहाँ शिक्षकों की नियुक्ति होगी। जब तक अस्थायी नियुक्ति नहीं हो जाती तब तक अनुबंध पर शिक्षक बहाल होंगे। इसके लिए एक निश्चित राशि उन्हें दी जाएगी। मॉडल स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति नियमावली भी तैयार हो चुकी है और नियुक्ति प्रक्रिया अधिसूचना राज्य कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जानी है। आप सबको बता दूं कि राज्य के तिरासी मॉडल स्कूलों में छात्रावास का भी निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए हर स्कूल के ढाई ढाई करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसका प्रस्ताव राज्य योजना प्राधिकृत समिति को भेजा गया है। इकहत्तर करोड़ की राशि से मॉडल स्कूलों में बेंच, डेस्क, टेबल, लाइब्रेरी, प्रयोगशाला समेत आईसीटी लैब स्थापित किया जा रहा है। इक्यावन स्कूलों का भवन बन चुका है, तैंतीस में काम चल रहा है और पांच स्कूलों के भवनों का निर्माण कार्य शुरू होने वाला है। झारखंड में कोरोना के 1009 नए मामले सामने आए। झारखंड में कोरोना वायरस की तीसरी लहर में बुधवार को 1009 लोग संक्रमित पाए गए। वहीं संक्रमण से पांच लोगों की मौत हो गई। झारखंड में पिछले 24 घंटों में राजधानी रांची में दो सौ नवासी, पूर्वी सिंहभूम में 107 और गोड्डा में 180 लोग कोरोना वायरस से संक्रमित लोग मिले। झारखंड सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी एक रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि राज्य में अभी कुल 13,908 लोग संक्रमित हैं, जबकि पिछले 24 घंटों में 2,921 लोग संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं। राज्य में अब तक कुल चार लाख चौबीस हजार तीन सौ सैंतीस लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं, जबकि कुल चार लाख पाँच हजार एक सौ तैंतालीस लोग कोरोना से मुक्त भी हो गए हैं। पिछले 24 घंटों में राज्य में कुल बयालीस हजार छह सौ लोगों की कोरोना जांच की गई, जिनमें से 1009 संक्रमित पाए गए। राज्य में कोरोना से मरने वालों की संख्या बढ़कर पाँच हजार दो सौ बिरासी हो गई है। 80 लाख से अधिक श्रमिकों के लिए कुछ खास करने जा रही है झारखंड सरकार, सीएम हेमंत ने बताया पूरा प्लान। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को कहा कि कोविड से जुड़े लॉकडाउन के दौरान राज्य के मजदूरों को विभिन्न समस्याओं का सामना करना पड़ा, जिनके निदान के लिए सरकार अगले डेढ़ वर्षों के भीतर समग्र प्रवास नीति तैयार करेगी, जिसके लिए ई श्रम पोर्टल पर असंगठित क्षेत्र के 80 लाख से अधिक श्रमिकों का निबंधन किया जा चुका है। उन्होंने कहा, मजदूरों को पलायन को पूर्णतः तो समाप्त नहीं किया जा सकता है, लेकिन सरकार इनकी बेहतरी के लिए कुछ करना चाहती है। इसी दृष्टि से झारखंड के प्रवासी श्रमिकों के सुरक्षित प्रवास एवं प्रवासन हेतु safe and responsible migration initiative कार्यक्रम प्रारंभ किया जा रहा है। यह कार्यक्रम पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर दुमका, गुमला एवं पश्चिमी सिंहभूम में चलाया जाएगा।
रांची में बनेगा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, निजी क्षेत्र में पचहत्तर फीसदी स्थानीय को मिलेगा जॉब, सीएम हेमंत सोरेन ने कहा। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर दुमका के पुलिस लाइन ग्राउंड में सीएम हेमंत सोरेन ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। इस दौरान परेड का निरीक्षण और सलामी भी लिए। इस मौके पर उन्होंने जहां सीएम सपोर्ट्स पेट्रोल सब्सिडी योजना का शुभारंभ किया, वहीं कई घोषणा भी की। इसके तहत रांची में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनने के अलावा राज्य भर में अस्सी उत्कृष्ट विद्यालय, तीन सौ पच्चीस प्रखंड स्तरीय लीडर स्कूल और चार हजार इक्यानवे ग्राम पंचायत स्तरीय आदर्श विद्यालय विकसित करने पर जोर दिया। वहीं फूलो झानो आशीर्वाद योजना के तहत चौदह हजार से अधिक महिलाओं को सम्मानजनक आजीविका से जोड़ने की बात कही। इसके अलावा ई श्रम पोर्टल पर असंगठित क्षेत्र के अस्सी लाख से अधिक श्रमिकों का रजिस्ट्रेशन होने, विभिन्न नियुक्ति नियमावली में संशोधन और गठन के बाद चार हजार एक सौ बयालीस रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए जेएसएससी को अधियाचना भेजने, केंद्र द्वारा धान पर घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य के अतिरिक्त किसानों को एक सौ दस रुपये प्रति क्विंटल की दर से राज्य सरकार द्वारा बोनस देने समेत अन्य बातें कही। पेट्रोल सब्सिडी योजना का लोगों को मिलने लगा लाभ। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि गणतंत्र दिवस के मौके पर पूरे राज्य में शुरू हुए सीएम सपोर्ट पेट्रोल सब्सिडी योजना के माध्यम से गरीब एवं जरूरतमंद दो पहिया वाहन मालिकों को प्रतिमाह दस लीटर पेट्रोल के लिए पच्चीस रुपये प्रति लीटर की दर से दो सौ पचास रुपये की राशि उनके खाते में हस्तांतरित की जा रही है। शिक्षा के विकास को लेकर सजग और संवेदनशील है सरकार। हेमंत सोरेन ने कहा कि शिक्षा विकास का आधार है, ऐसे में शिक्षा के प्रति हमारी सरकार सजग और संवेदनशील है। इस सिलसिले में राज्य भर में अस्सी उत्कृष्ट विद्यालय, तीन सौ पच्चीस प्रखंड स्तरीय लीडर स्कूल और चार हजार इक्यानवे ग्राम पंचायत स्तरीय आदर्श विद्यालय को विकसित किया जा रहा है। साथ ही ऑनलाइन शिक्षा को और सुगम और कारगर बनाने की आवश्यकता पर जोर दिया। कहा कि भारत सरकार द्वारा जारी किए गए शैक्षणिक सूचकांक में झारखंड को उनतीस अंकों का फायदा हुआ, जो पूरे देश में सर्वाधिक है। मातृभाषा आधारित बहुभाषी शिक्षण व्यवस्था के लिए सामग्रियों को विकसित किया जा रहा है। इसके लिए दो सौ पचास विद्यालयों को विशेष रूप से चिन्हित कर वहां प्रायोगिक तौर पर मातृभाषा आधारित शिक्षण व्यवस्था लागू करने की योजना बनाई गई है। इस योजना के परिणाम का आकलन कर अन्य विद्यालयों में भी व्यवस्था लागू किया जाएगा। अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को विदेशों में उच्च शिक्षा के लिए शत प्रतिशत छात्रवृत्ति। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि आदिवासी विद्यार्थियों को विश्व स्तरीय शिक्षा के अवसर प्रदान करने के लिए जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत हर वर्ष अनुसूचित जनजाति के दस प्रतिभावान विद्यार्थियों को इंग्लैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड में अवस्थित विश्वविद्यालय संस्थानों में उच्च स्तरीय शिक्षा प्राप्त करने के लिए शत प्रतिशत छात्रवृत्ति दी जा रही है। कहा कि झारखंडी भाषा, संस्कृति, लोक कल्याण, शोध से संबंधित विषय को बढ़ावा देने के लिए ट्राइबल यूनिवर्सिटी खोला जा रहा है।
युवाओं को रोजगार से जोड़ना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता। मुख्यमंत्री ने कहा कि लंबे अरसे से लंबित रिक्त पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया को गति प्रदान करने के लिए विभिन्न नियुक्ति नियमावली और परीक्षा संचालन नियमावली का गठन और संशोधन की कार्रवाई की गई है। राज्य के युवाओं को सरकारी नौकरी में ज्यादा से ज्यादा अवसर मिले, इसके लिए सरकार प्रतिबद्ध है। कहा कि सेवा शर्त नियमावली के गठन और संशोधन के उपरांत अब तक चार हजार एक सौ बयालीस रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना कर्मचारी चयन आयोग को भेज दी गई है। उन्होंने कहा कि राज्य के अंतर्गत निजी क्षेत्र में स्थापित कारखानाओं, उद्योगों, संयुक्त उद्यमियों और पीपीपी के तहत संचालित परियोजनाओं में होने वाली नियुक्तियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण स्थानीय युवाओं के लिए करने के लिए झारखंड राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम दो हज़ार इक्कीस लागू किया गया है। दुमका में बनेगा कल्चरल म्यूजियम। मुख्यमंत्री ने कहा कि झारखंड में पर्यटन के विकास के लिए नई पर्यटन नीति दो हज़ार इक्कीस बनाई गई है ताकि झारखंड को विश्व स्तरीय पर्यटन स्थल के रूप में पहचान दिलाई जा सके। कहा कि दुमका में इकतीस करोड़ की लागत से कल्चरल म्यूजियम की स्थापना की जाएगी। वहीं सांस्कृतिक गतिविधियों और स्थानीय कलाकारों को बढ़ावा देने के लिए दुमका में तेईस करोड़ की लागत से कन्वेंशन सेंटर का निर्माण इस वर्ष मार्च तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं गोड्डा में अड़तीस करोड़ की लागत से नए समाहरणालय भवन का निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने लोहरदगा में किया झंडा उत्तोलन, बेहतर परेड के लिए महिला बटालियन को मिला पुरस्कार। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर लोहरदगा के बीएस कॉलेज स्टेडियम में वित्त सह खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने ध्वजारोहण किया। इस मौके पर मंत्री डॉक्टर उरांव और डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने संयुक्त रूप से परेड का निरीक्षण किया। कार्यक्रम में सबसे बेहतर परेड के लिए जिला पुलिस बल की महिला बटालियन को प्रथम पुरस्कार दिया गया। वहीं द्वितीय पुरस्कार जिला पुलिस बल के पुरुष बटालियन को और तृतीय पुरस्कार जिला गृह रक्षा वाहिनी को दिया गया। सार्जेंट मेजर सुरेंद्र कुमार ओझा को बेस्ट कंपनी कमांडर का पुरस्कार भी दिया गया। वहीं छह कोरोना वॉरियर्स को सम्मानित किया गया, साथ साथ में खिलाड़ी और स्टूडेंट को भी सम्मानित किया गया। राज्यपाल रमेश बैस ने झारखंड के कई अफसरों को किया सम्मानित। राजधानी रांची के मोरहाबादी मैदान में गणतंत्र दिवस समारोह के शुभ अवसर पर भव्य समारोह का आयोजन किया गया, जहां पर मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल रमेश बैस मौजूद थे। इस दौरान वहां पर मौजूद सभी लोगों को उत्साह देखते ही बन रहा था। सबसे पहले उन्होंने झंडोत्तोलन किया, इसके बाद उन्होंने परेड की सलामी ली, जिसके बाद उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आज का दिन हमारे लिए बेहद खास है। संविधान की वजह से आज हमने आज़ादी के उद्देश्यों और आदर्शों हासिल करने में सफलता पाई है। उन्होंने मौजूदा सरकार के कार्यों की बखान करते हुए कहा कि हमारी सरकार ने विगत दो सालों में कई उपलब्धियों को छुआ है और सभी को साथ लेकर चलने का भी प्रयास किया है। हमारा निरंतर प्रयास है कि हम झारखंड को विकसित राज्यों की श्रेणी में ले जाएं। राज्यपाल रमेश बैस ने सुरेंद्र कुमार झा, दीपक कुमार, विभास तिर्की, हेमंत कुमार चौधरी, अजीत कुमार, संजीव कुमार सिंह, शंभू कुमार सिंह, विमलेश कुमार त्रिपाठी, सुरेंद्र सोय, शशि रंजन कुमार पांडे, राजेश कुमार साहू और तसादुक अंसारी को पुलिस वीरता पदक से सम्मानित किया। वहीं हवलदार वैद्यनाथ ठाकुर, मणिभूषण प्रसाद, परमेश्वर प्रसाद, नीरज कुमार और पुष्पराज कुमार को राष्ट्रपति पुलिस मेडल से सम्मानित किया।
जमशेदपुर में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने फहराया तिरंगा, कहा हमारी सरकार लोकतंत्र बचाने के लिए कर रही है काम। जमशेदपुर के गोपाल मैदान में बुधवार को गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के दौरान अपने संबोधन में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि हमारी सरकार लोकतंत्र बचाने के लिए काम कर रही है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के विजन को जन जन तक पहुंचाने के लिए पूरी सरकार टीम भावना के साथ मिलकर काम कर रही है। उन्होंने देश के स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन को याद करते हुए आजादी की लड़ाई में झारखंड के स्वतंत्रता सेनानियों के अहम योगदान को याद किया। कोरोना महामारी को देखते हुए इस बार समारोह में नियमों का कड़ाई से अनुपालन किया गया। पूर्व में समारोह में शामिल होते आ रहे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को प्रशासनिक अधिकारियों ने घर जाकर सम्मानित किया। समारोह में उपायुक्त सूरज कुमार मौजूद रहे। वहीं समारोह के दौरान छोटे छोटे बच्चे हाथों में तिरंगा झंडा लेकर शामिल हुए। इसके अलावा शहर के विभिन्न गणमान्य लोगों ने भी कार्यक्रम में अपनी मौजूदगी दर्ज कराई। दोस्तों, चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। इसके साथ ही आज की खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।